हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए प्रोजेक्टर के रिव्यू वीडियो में। दोस्तों आज हम करने वाले हैं BORSSO Crystal Updated Projector का रिव्यू। अब दोस्तों अपडेटेड मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि दोस्तों यहां पर कंपनी की तरफ से एक छोटा सा अपडेट आया है, जिसके बाद इस प्रोजेक्टर में कुछ छोटे मोटे जो प्रॉब्लम्स थे उसे सॉल्व किया गया है और इस अपडेट के बाद में इस प्रोजेक्टर में काफी कुछ चेंजेस देखने को मिले हैं। सारा कुछ आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और जो भी भाई पहले से इस प्रोजेक्टर को परचेस कर लिया है तो नीचे सेलर का नंबर है, वहां से आप कॉन्टेक्ट कीजिए, वहां पर आपको अपडेट मिल जाएगा और आप अपने प्रोजेक्टर को भी अपडेट कर सकते हैं। अपडेट कैसे करना है, क्या है, सारा कुछ जो है आपको सेलर के जरिए जानकारी मिल जाएगी। और अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो कंपनी के पास अभी जितने भी प्रोजेक्टर है सभी प्रोजेक्टर को अपडेट कर दिया गया है। तो अभी आप अगर इस प्रोजेक्टर को परचेस करते हैं तो आपको अपडेट करने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप अगर परचेस करना चाहते हैं तो परचेस कर सकते हैं। मगर उससे पहले इस रिव्यू वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं बताऊंगा कि अपडेट से पहले क्या छोटे मोटे इश्यूज थे और अपडेट के बाद क्या क्या चीजें सॉल्व भी हैं, क्या क्या चीज इंप्रूव भी हैं, सारा कुछ मैं इसमें बताने वाला हूं। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और बहुत से भाई अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, ताकि आप लोगों को मेरे हर वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप हमारी वीडियो को देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी छोटी सी अनबॉक्सिंग के साथ में, बॉक्स कंटेंट और इसके लुक डिजाइन के साथ साथ इसके कनेक्टिविटी पोर्ट और फीचर्स के बारे में। दोस्तों आज हम करने वाले हैं BORSSO Crystal full HD Android projector का रिव्यू। दोस्तों बोर्सो ब्रांड एक ट्रस्टेड ब्रांड है जिनके प्रोजेक्टर्स काफी लाजवाब होते हैं, चाहे वो ब्राइटनेस हो, पिक्चर क्वालिटी हो, आप इनके किसी भी प्रोजेक्टर को अपने बजट के अकॉर्डिंग परचेस कर सकते हैं। दोस्तों बोर्सो ब्रांड ने रिसेंटली इस प्रोजेक्टर को लॉन्च किया है जो आपको अंडर 20K के रेंज में मिल जाएगा। प्रोजेक्टर के साथ आपको एक remote, power cable, HDMI cable, AV cable, manual guide और वन ईयर की वारंटी कार्ड मिल जाएगी। प्रोजेक्टर की लुक, डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। प्रोजेक्टर में सारे कनेक्टिविटी पोर्ट प्रोजेक्टर के लेफ्ट साइड में दिए गए हैं, जैसे headphone port, AV port, memory card port, HDMI port, USB port और VGA port. Power input port आपको प्रोजेक्टर के लेफ्ट साइड में देखने को मिलेगा। प्रोजेक्टर के टॉप में control button, focus adjusting wheel, keystone correction wheel के साथ साथ बोर्सो ब्रांड का लोगो देखने को मिल जाएगा। इस प्रोजेक्टर के नीचे की तरफ आपको चार रबर फुट, इसके अलावा प्रोजेक्टर के सेंटर में आपको ट्राइपॉड माउंट थ्रेड भी मिल जाएगा और सामने की तरफ आपको एक हाइट एडजस्टिंग नोब, जिसके थ्रू आप अगर टेबल में इस प्रोजेक्टर को रखते हैं तो सामने से इस प्रोजेक्टर की हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये एक 1080p native resolution वाला प्रोजेक्टर है जो आता है एंड्रॉइड वर्जन 9 के साथ में। One G B RAM, eight G B internal storage आपको मिल जाएगा इस प्रोजेक्टर में। ब्राइटनेस इस प्रोजेक्टर की 7500 लुमेंस और एनसी लुमेंस की बात करें तो 720 आपको मिलेगी। कॉन्ट्रास्ट रेशियो आपको 12,000:1 का जो डायनेमिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो है। इस प्रोजेक्टर में आपको अपग्रेडेड LTPS डिस्प्ले, साथ में आपको bright ways LED brightening technology का यूज किया गया है, जिसकी वजह से आपको ब्राइट पिक्चर के साथ साथ जबरदस्त पिक्चर क्वालिटी का एक्सपीरियंस मिलने वाला है। इस प्रोजेक्टर से आप 250 इंच तक का स्क्रीन बना सकते हैं। ये प्रोजेक्टर वाईफाई वर्जन 6 को सपोर्ट करता है और डुअल बैंड वाईफाई के साथ में आता है। इसमें आपको ब्लूटूथ वर्जन 5 मिल जाएगा, जिससे आप अपने प्रोजेक्टर को किसी भी ब्लूटूथ स्पीकर या फिर साउंड बार के साथ वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हैं और थिएटर वाला एक्सपीरियंस पा सकते हैं। इस प्रोजेक्ट में आपको एक 5 वाट का स्पीकर भी मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप एक डिसेंट साउंड पा सकते हैं अपने छोटे से कमरे में। अगर आपके पास कोई भी एक्सटर्नल डिवाइस या होम थिएटर सिस्टम नहीं है, तब भी आप इस प्रोजेक्टर के इनबिल्ट स्पीकर से काम चला सकते हैं। इस प्रोजेक्टर में आपको मैनुअल फोकस और मैनुअल कीस्टोन करेक्शन के साथ साथ digital zoom in zoom out, 4D keystone correction जैसे फीचर्स भी मिल जाएंगे। ये प्रोजेक्टर 4K को सपोर्ट करता है HDMI के थ्रू। इसके अलावा ये प्रोजेक्टर HDR10 और HLG को भी सपोर्ट करता है। तो दोस्तों ये तो थे प्रोजेक्टर की स्पेक्स, स्पेसिफिकेशन और इसके कुछ हाईलाइटेड फीचर्स। अब बात करते हैं प्रोजेक्टर की परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों ये प्रोजेक्टर मेरे 12 फीट के कमरे में 106 इंच का स्क्रीन बना देता है, जिसमें लाइटिंग एनवायरनमेंट में भी इसका जो रिजल्ट है वो काफी अच्छा है। यानी कि दोस्तों इस प्रोजेक्टर की ब्राइटनेस काफी अच्छी है, जो कमरे में एक 9 वाट का लाइट ऑन होने के बाद भी इस तरह का रिजल्ट आपको देखने को मिल जाता है। इस प्रोजेक्टर में आपको बहुत सारे इनबिल्ट एप्लीकेशन मिल जाएंगे, जैसे कि यूट्यूब, प्राइम, हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स। इसके अलावा दोस्तों आपको स्क्रीन कास्ट, मीराकास्ट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ गूगल प्ले स्टोर भी मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप इस प्रोजेक्टर में अपने हिसाब से कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों इस प्रोजेक्टर की ब्राइटनेस तो काफी अच्छी है ही, इसका कॉन्ट्रास्ट भी काफी अच्छा है, पिक्चर क्वालिटी भी काफी अच्छी है। आप इस प्रोजेक्टर को वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली स्क्रीन के सेंटर में रख के फोकस एडजस्टिंग और कीस्टोन करेक्शन की मदद से इमेज को सेट करते हैं तो आपको काफी हद तक ब्लर फ्री इमेज देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये तो थे प्रोजेक्टर के कुछ स्पेसिफिकेशन, लुक, डिजाइन और बॉक्स कंटेंट के बारे में। अब बात करते हैं इसकी परफॉर्मेंस जो अपडेट से पहले थी और अपडेट के बाद। दोस्तों इस अपडेट के बाद में जो प्रोजेक्टर में जो चेंजेस आए हैं वो मैं आपको लाइव दिखाने की कोशिश करता हूं और लाइव बताने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर जो इमेज की क्वालिटी है या फिर जो कॉन्ट्रास्ट है वो मुझे थोड़ी बेहतर लगे, थोड़े और डीप हमें देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको इनबिल्ट यूट्यूब के साथ साथ एक और यूट्यूब आपको देखने को मिलेगा, जिसे आप ऐप्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक स्मार्ट यूट्यूब भी मिल जाएगा, जो कि इस अपडेट के बाद में ऐड किया गया है। अब दोनों ही यूट्यूब में डिफरेंट क्या है वो मैं आपको लाइव दिखाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले हम टेस्ट करते हैं इनबिल्ट यूट्यूब की। अब जैसे कि मान लीजिए कि मैं सर्च करता हूँ 4K video और कोई भी 4K HDR video को मैं प्ले करता हूँ और उसके सेटिंग्स में मैं जाता हूँ तो यहाँ आप देखेंगे क्वालिटी 720p से ऊपर आपको दिखाई नहीं देगा। और अगर कोई भी नॉर्मल वीडियो जो कि फुल एचडी वीडियो है उसको मैं प्ले करता हूं और उसके सेटिंग्स में मैं जाता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर आप 1080p देख सकते हैं। इनबिल्ट यूट्यूब आप अगर यूज करते हैं तो आपको एचडीआर कंटेंट जो है वो 720p से ऊपर आपको दिखाएगा नहीं, क्योंकि वो एचडीआर पे चलता है और नॉर्मल कोई भी वीडियो जो है वो आपको 1080p पे शो हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर हम यहाँ पर पिक्चर कस्टमाइजेशन के लिए मेनू एंड टेक्स्ट बटन को प्रेस करें तो यहाँ पर आपको इमेज मोड मिल जाएगा, जिसमें आप अगर पिक्चर कस्टमाइजेशन करें तो यहाँ आप देख सकते हैं कोई भी इफेक्ट, कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं। हालांकि आप यहाँ से brightness, contrast, saturation, sharpness, hues को भी कंट्रोल करेंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। मगर दोस्तों आप अगर स्मार्ट यूट्यूब यूज करते हैं और यहाँ से आप अगर कोई भी एचडीआर कंटेंट को प्ले करते हैं, जैसे कि यहाँ फिलहाल मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर आप अगर क्वालिटी पे जाएं और यहाँ से वीडियो फॉर्मेट में जाएं तो आपको यहाँ पर 1080p HDR देखने को मिल जाएगा। मगर दोस्तों यहाँ पर जो डिफरेंट, यहाँ पर भी आपको काफ़ी कुछ डिफरेंट देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ आप देखें तो 1080p 60 FPS 6.46 Mbps दिखा रहा है AVC, ठीक है। इसके ऊपर वाला को मैं सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वालिटी जो है इसमें भी चेंज हो रहा है और ऊपर वाला सबसे ऊपर जो HDR है इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर भी आप देखेंगे तो पिक्चर की जो क्वालिटी है वो आपको चेंज देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे जो लगता है कि बेस्ट 1080p 60 FPS जो AVC mode है इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से स्मूथली ये प्ले हो रहा है और कलर्स और ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन में देख रहे हैं कमरे में लाइट ऑन है और यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। तो आप अगर स्मार्ट यूट्यूब को यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आप जो है वीडियो रेजोल्यूशन को जो है आप चेंज करके अपने हिसाब से बेस्ट पिक्चर क्वालिटी वाले वीडियो रेजोल्यूशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप रिमोट पे मेनू एंड टेक्स्ट के बटन को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आपको पिक्चर मोड मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप अगर चेंज करेंगे, जैसे कि ये पर्सनल सेटिंग पे चल रहा था तो यहाँ देखिए आपको यहाँ पर चेंजेस देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप पर्सनल में जाके ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, सेचुरेशन, शार्पनेस और ह्यूज को भी कंट्रोल करके अपने हिसाब से पिक्चर क्वालिटी को सेट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको inbuilt Prime Video, Netflix, Hotstar जैसे एप्लीकेशन मिल जाएगा, मगर मैं कभी भी किसी प्रोजेक्टर के साथ आपको ये रिकमेंड नहीं करता हूं कि आप किसी भी प्रोजेक्टर में इनबिल्ट ओटीटी प्लेटफॉर्म के एप्लीकेशन को यूज करें, क्योंकि वहां पर आपको 480p से ऊपर का रेजुलेशन देखने को नहीं मिलेगा। आप अगर कोई भी ओटीटी प्लेटफॉर्म के कंटेंट को देखना चाहते हैं, आपके पास किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन है, तो बेहतर यह है कि आप Amazon Fire TV stick या कोई बढ़िया सा दूसरे ब्रांड का फायर टीवी स्टिक को यूज़ कर सकते हैं।
इस प्रोजेक्टर में भी आपको अपडेट के बाद में फाइव टीवी स्टिक के थ्रू 4K का सपोर्ट मिल जाता है। पहले जो है Amazon fire TV stick में भी आपको Amazon prime के अलावा किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म में 4K का आउटपुट दिखा नहीं रहा था, मगर अब अपडेट के बाद में आप अगर HDMI के थ्रू किसी भी ऐसे डिवाइस को कनेक्ट करते हैं जो 4K output देता हो तो ये प्रोजेक्टर 4K को सपोर्ट करता है। तो चलिए यहाँ पर जो है मैं आपको सोर्स में जाके HDMI select कर देता हूँ और यहाँ पर मैंने यूज किया है अपना Amazon fire TV stick 4K। और यहाँ पर अगर मैं इसके सेटिंग्स में भी चला जाता हूँ और यहाँ से हम जाएंगे डिस्प्ले एंड साउंड में, तो यहाँ अगर डिस्प्ले में जाएंगे तो आप अप टू 4K और यहाँ पर आप 4K resolution को भी देख सकते हैं। 4K resolution जो है हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद में हम वापस से चलते हैं यूट्यूब पे। तो यहाँ पर मैं 4K video play किया हुआ हूँ और यहाँ पर हम जाएंगे सेटिंग्स में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्वालिटी जो है वो 4K show हो रहा है और 4K में ही हमारा जो वीडियो कंटेंट है वो प्ले हो रहा है। तो इनबिल्ट यूट्यूब में भी जो है आप 4K देख सकते हैं। इसके अलावा किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म के कंटेंट को भी जो है आप 4K में देख सकते हैं, क्योंकि हर ओटीटी प्लेटफॉर्म के कंटेंट को ये 4K में सपोर्ट करता है। अपडेट के बाद एक और चीज़ यहाँ पर ऐड हुई है, तो यहाँ पर फिर से आप अगर जाएंगे मेनू एंड टेक्स्ट में, ठीक है, तो यहाँ सबसे नीचे आप अगर देखेंगे तो H D M I E D I D version, ठीक है, इसको आप सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ये ऑप्शन पहले नहीं आता था, जो कि अपडेट के बाद में ये आया है। यहाँ पर आप जो है HDMI 1.4 को सिलेक्ट कर सकते हैं, HDMI 2.0 को सिलेक्ट कर सकते हैं, ऑटो में रख सकते हैं या फिर 2.1 को सिलेक्ट कर सकते हैं। आप अगर EDID 2.1 को सिलेक्ट करते हैं तो आपको YouTube के साथ साथ सभी OTT platform के कंटेंट 4K में देखने को मिल जाएगा। 4K का ऑप्शन आपको मिल जाएगा और आप कंटेंट को 4K में देख सकते हैं, जो कि अपडेट से पहले आपको ये चीज नहीं मिलती थी। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि अपडेट के बाद में काफी कुछ इसमें आपको चेंज देखने को मिलेंगे और अभी के टाइम में इस प्रोजेक्टर में अपडेट के बाद में काफी कुछ इंप्रूव भी हुआ है। ब्राइटनेस इस प्रोजेक्टर की काफी अच्छी थी ही, मगर दोस्तों अपडेट के बाद में यहाँ पर आपको कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी इंप्रूव देखने को मिलेगा, शार्पनेस भी इंप्रूव देखने को मिलेगी। साथ ही साथ HDMI के थ्रू भी आपको Amazon Fire TV stick में 4K show नहीं करता था, तो यहाँ पर वो भी सपोर्ट आपको मिल जाता है। एक ऑप्शन आपको एक्स्ट्रा ऐड कर दिया गया है। इसके अलावा आपको इनबिल्ट यूट्यूब के साथ साथ एक और आपको यूट्यूब एक्स्ट्रा मिल गया है, ताकि आप इनबिल्ट यूट्यूब से कंटेंट देखना चाहें तो उस पर भी आपको कोई दिक्कत ना हो। मगर फिर भी मैं आप लोगों से यही रिकमेंड करूंगा कि भाई आप कोई भी प्रोजेक्टर परचेस करते हैं तो अलग से आप एक्सटर्नल डिवाइस परचेस कर लीजिए, जैसे कि Amazon Fire TV stick हो या फिर कोई भी दूसरे ब्रांड का आप एंड्रॉइड बॉक्स या 4K stick को आप परचेस कर सकते हैं अपने चॉइस के अकॉर्डिंग, जिससे आपको किसी भी इनबिल्ट प्रोजेक्टर के यूट्यूब हो या फिर किसी भी OTT platform के कंटेंट से बेहतर रिजल्ट आपको देखने को मिले। तो भाई इस प्रोजेक्टर के साथ में भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक्सटर्नल डिवाइस का यूज कीजिए ताकि आपको और भी बेहतर रिजल्ट देखने को मिले और बेहतर कंटेंट का आप एक्सपीरियंस कर सकें।
ओवरऑल अगर कंक्लूजन की बात करूं तो जिस प्राइस में ये प्रोजेक्टर अभी मिल रहा है उस प्राइस के हिसाब से ये प्रोजेक्टर आपको काफ़ी अच्छा ब्राइटनेस, शार्प इमेज, बेहतरीन पिक्चर क्वालिटी के साथ साथ ज़बरदस्त कलर और कॉन्ट्रास्ट रेशियो भी इसमें आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेंगे। ब्लैक आपको फुल ब्लैक देखने को मिलेंगे, 4K का भी आपको सपोर्ट मिल जाता है, साथ ही साथ HDR को भी सपोर्ट करता है। तो इस प्राइस रेंज में ये one of the best projector है जिसे आप डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था BORSSO Crystal Updated Projector का रिव्यू। उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको अगर प्रोजेक्टर से रिलेटेड कोई भी सवाल पूछना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आज का वीडियो बस इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।